ओए होए होए, क्या ज़बरदस्त pav bhaji लग रही है। हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब घर में सेफ़ होंगे और सारी प्रिकॉशंस का भी फॉलो कर रहे होंगे। मेरा नाम है दिशा और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल दिशा's क्विजीन में। इस बंद में जब सबका कुछ बाहर का चटपटा तीखा streetfood खाने का मन कर रहा है पर बाहर नहीं जा सकते, तो क्या हुआ, हम घर में ही streetfood का मज़ा ले सकते हैं। हम घर में ही streetfood बनाते हैं ना, तो मैं आपके लिए लेके आई हूँ pav bhaji की रेसिपी। एंड तक ज़रूर देखिएगा, सारे स्टेप्स को फॉलो कीजिएगा। तो सबसे पहले हम pav bhaji के लिए सब्जियों को बॉयल करेंगे। आपके पास जो भी सब्जी हो आप उन्हें ले लीजिएगा और उन्हें दो सीटी लगा के बॉयल कर लीजिएगा। Pav bhaji की सबसे अच्छी बात मुझे यही लगती है क्योंकि हम इसमें ऐसी ऐसी सब्जियों का यूज़ करते हैं जो कि बच्चे खाना पसंद नहीं करते, लेकिन हम उन्हें वो खिला देते हैं। तो सबसे पहले तड़के की तैयारी कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम कढ़ाई में तेल को अच्छे से गर्म करेंगे और उसके बाद यहाँ पे बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। प्याज थोड़ा कम यूज़ करेंगे क्योंकि इससे जो हमारी gravy होती है या जो सब्ज़ी होती है वो थोड़ी सी मीठी हो जाती है। और हम प्याज को चॉप करके ही डालेंगे, हम प्याज की प्यूरी नहीं बनाएंगे क्योंकि हमें अपनी pav bhaji की जो वो भाजी है उसमें एक दरदरापन चाहिए। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। आप चाहें तो हरी मिर्च को अवॉइड कर सकते हैं क्योंकि बच्चों को खिलानी है। मैं ज़्यादा तीखा पसंद करती हूँ इसलिए हरी मिर्च डाल रही हूँ। थोड़ा सा प्याज जब ब्राउन हो जाएंगे तब यहाँ पे मैं हल्दी पाउडर और देगी मिर्च पाउडर डालूंगी। यहाँ पे डालने का पर्पस केवल यही है क्योंकि इससे जो हमारी भाजी है उसमें बहुत ही अच्छा कलर आएगा। अच्छे से एक मिनट तक पकाने के बाद अब हम यहाँ पे अपने चॉप किए हुए टमाटर डालेंगे। टमाटरों को भी चॉप करने का यही पर्पस है, हमें अपनी सब्जी में दरदरापन लाना है। और आपको तो पता ही है, जैसे ही मैंने टमाटर डालने हैं उसके तुरंत बाद मैंने नमक डालना है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। नमक डालने का पर्पस भी यही होता है, इससे जो हमारा कुकिंग प्रोसेस है वो बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाता है और टमाटर बहुत जल्दी गलने लगते हैं। अब जो भी हमने सब्जियां उबाल के मैश कर ली थी हम वो यहाँ पे डाल देंगे। आप देखेंगे जब मसाला साइड में तेल छोड़ देगा तभी आपने यहाँ पे अपने सब्जियों को डालना है। अच्छे से मिक्स करेंगे अपनी सब्जियों को और यहाँ पे अब हम pav bhaji मसाला डालेंगे। मैंने तीन चम्मच pav bhaji मसाला डाला है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग pav bhaji मसाला डाल सकते हैं। मैं ज़्यादा तीखा पसंद करती हूँ इसलिए मैंने तीन चम्मच डाला है।
इसे अच्छे से मिक्स कीजिए और अपनी करची की सहायता से ही सब्जियों को मैश करते जाइए। अब अगर आप अपनी भाजी में बिल्कुल एकदम स्ट्रीट जैसा कलर लेके आना चाहते हैं, बिल्कुल रेड डिश कलर लेके आना चाहते हैं, तो यहाँ पे आप Food Colour को ऐड कर सकते हैं। बट ये बिल्कुल ही optional है, आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं अगर आपके पास है अवेलेबल, अगर आपके पास नहीं है तो ये बिल्कुल ही optional है। अब अच्छे से हम एक पोटैटो मैशर की मदद से अच्छे से अपनी सब्जियों को मैश करते जाएंगे। अब बारी आती है जो हमने अपनी सब्जियों को बॉयल किया था तो जो पानी बच गया था, अब हमने उसको फेंकना नहीं होता है, हमने उसका यूज़ करना है क्योंकि उसकी बारी आती है। अब हमारी सब्जी, ये जो हमारी भाजी है वो बहुत ज़्यादा गाढ़ी है, तो अब हम उस पानी का यूज़ करेंगे यहाँ पे और उस पानी को फेंकेंगे नहीं क्योंकि उस पानी में बहुत ज़्यादा गुण होते हैं सब्जियों के। तो अच्छे से मिला लेने के बाद अब हम यहाँ पे डालेंगे बटर, जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट होता है भाजी में, बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है, सब्जी में भी पड़ता है और जब हम भाजी बना लेते हैं उसके ऊपर भी हम बटर डालते हैं, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अच्छे से नींबू का जूस डालेंगे, यहाँ पे लेमन जूस डालेंगे। अच्छे से हम अपनी जो भाजी है उसको काढ़ेंगे या कह सकते हैं हम सोड़ेंगे। फ्रेशली chopped कोरिएंडर लीव्स यानी कि धनिया डालेंगे, उबालते रहेंगे यानी कि सोड़ते रहेंगे। हमारी भाजी बिल्कुल तैयार है। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने पाव के ऊपर। पाव बनाने के लिए हम पाव जो हैं उनको लेंगे और उनको बीच में से काट लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे बटर लगाएंगे pav bhaji के लिए। भाजी में तो हमने खूब बटर डाला है, अब पाव को सेकने के लिए भी उस पर बटर लगाया जाएगा, उसके ऊपर बारीक धनिया लगाया जाएगा, pav bhaji का मसाला स्प्रिंकल किया जाएगा और उसके बाद उसको आगे पीछे यानी कि दोनों तरफ से जो है अच्छे से सेका जाएगा, तभी बिल्कुल बाज़ार जैसे पाव आपको मिलेंगे। तो मैं पाव के जो पीछे वाली साइड है वहाँ पर भी अच्छे से बटर लगाऊंगी और पाव को दोनों तरफ से, आगे से भी और पीछे से भी, दोनों तरफ से अच्छे से अपने पाव को सेक लूँगी। तो लीजिए, तैयार है हमारी pav bhaji की रेसिपी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ और कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए कि कैसी लगी मेरी वीडियो और अब और कौन सी streetfood देखना चाहते हैं आप। इसको ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरे साथ अपना फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिए। आप ऐसे ही अपना प्यार मेरे ऊपर बरसाते रहिए और मुझे मोटिवेट करते रहिए, क्योंकि आपके ही प्यार को देख के मैं मोटिवेट होंगी और ऐसी recipes और लेती आऊँगी। Thank you.